हेलो प्यारे बच्चों, स्वागत है आप सबका आपके अपने चैनल SCHOOL MATHS SIR में। तो कैसे हैं आप सब? चलिए हम 10th class की NCERT MATHS पढ़ रहे हैं, जिसका कि हमने चैप्टर नंबर 13 स्टार्ट किया था, SURFACE AREAS AND VOLUMES। ठीक है, तो मैंने EXERCISE 13.4 शुरू कर दी है, जिसके कि मैंने क्वेश्चन 3 तक आपको सॉल्व करा दिए। आज की इस क्लास में क्वेश्चन नंबर 4 सॉल्व कराने वाला हूं। तो चलिए स्टार्ट करते हैं और देखते हैं कि आज का हमारा सवाल क्या है। तो देखिए स्टूडेंट, आपके सामने सवाल लिखा हुआ है, क्वेश्चन नंबर 4 लिखा हुआ है। क्या है? A container opened from the top and made up of a metal sheet is in the form of a frustum of a cone of height 16 centimeter with radii of its lower and upper ends as 8 centimeter and 20 centimeter respectively. Find the cost of milk which can completely fill the container at the rate of rupees 20 per liter. Also find the cost of metal sheet used to make the container if it costs rupees 8 per 100 centimeter square. तो देखिए स्टूडेंट, क्वेश्चन नंबर 4 के अंदर दो सवाल हैं। ठीक है, इसमें दो सवाल छुपे हुए हैं। पहला कौन सा? Find the cost of the milk which can completely fill the container. पहला सवाल ये लिखा हुआ है फर्स्ट। ठीक है, और सेकंड क्या लिखा हुआ है? Find, find the cost of metal sheet. ठीक, तो सेकंड सवाल ये लिखा हुआ है। तो इस सवाल के अंदर दो क्वेश्चन छुपे हुए हैं, हम दोनों को इंडिविजुअली अलग-अलग सॉल्व करेंगे। ठीक है, तो सबसे पहले हम डायग्राम बना लेते हैं। डायग्राम क्या है? A container opened from the top. तो देखिए ये एक कंटेनर है जो कि फ्रस्टम ऑफ अ कोन के डिजाइन का है। तो फ्रस्टम ऑफ अ कोन ऐसे ही बनता है। ठीक, ऊपर से कंटेनर क्या है? खुला हुआ है, और नीचे से क्या है? कंटेनर जो है वो क्या है? क्लोज है। तो यहाँ से जो कंटेनर है वो क्या है? बंद है। ठीक है, लेकिन ऊपर से क्या है? खुला हुआ है। ठीक, अब रेडियस क्या क्या दी है? देखो ऊपर वाली जो रेडियस है वो क्या है? बड़ी है, मतलब वो है 20 सेंटीमीटर। ये रेडियस हो गई 20 सेंटीमीटर। ठीक है, नीचे वाले सर्कल की रेडियस भी बना लेते हैं। नीचे वाले सर्कल की रेडियस कितनी है? ये है 8 सेंटीमीटर। ठीक, हाइट कितनी दी हुई है हमको? ये दी हुई है 16 सेंटीमीटर। इतनी इंफॉर्मेशन हमें बता दी गई है। अब पहला सवाल क्या है? Find the cost of the milk which can completely fill the container. ठीक है, at the rate of rupees 20 per litre. मतलब हमें क्या बोला जा रहा है कि ये जो कंटेनर है इसमें मिल्क डाल देते हैं। ठीक है, और मिल्क क्या करते हैं? पूरा इसमें मिल्क भर जाता है। अब भर जाता है का मतलब क्या हुआ? इसके अंदर मिल्क भर रहा है ना, ये इसके अंदर।
इसका मतलब क्या हुआ, इसके अंदर क्या बताना है हमको, स्पेस बताना है, कितनी जगह है, उतना ही मिल्क आएगा। तो स्पेस का मतलब क्या होता है, वॉल्यूम, ठीक है। वॉल्यूम निकलेगा तभी आप क्या कर सकते हो, उसका प्राइस निकाल सकते हो, क्योंकि इसमें जो मिल्क डाला जाएगा, जितना मिल्क होगा उसके हिसाब से ही उसका प्राइस बता पाओगे आप, ठीक। तो कितना मिल्क होगा, जितना इसका स्पेस होगा, स्पेस का मतलब जितना इसका वॉल्यूम होगा उतना ही इसके अंदर क्या आएगा, मिल्क आएगा। तो पहले सवाल में हमें क्या निकालना है, इसका वॉल्यूम निकालना है, ठीक है। फॉर्मूले ये सारे आपके सामने लिखे हुए हैं। तो वॉल्यूम इज इक्वल टू क्या हो जाएगा, देखो फॉर्मूला आप यहाँ पर लिख लेना एक बार, मैं डायरेक्ट लगा दे रहा हूँ। वन बाय थ्री पाई की value three point one four into height कितनी दी हुई है, ये दी हुई है सिक्सटीन, फिर क्या है ब्रैकेट के अंदर इंटू में आर वन स्क्वायर, मतलब आर वन कितना हो जाएगा ट्वेंटी का स्क्वायर, ठीक है, प्लस are to मतलब एट का स्क्वायर प्लस ट्वेंटी इंटू एट। ये फॉर्मूला अप्लाई कर दिया हमने, ये one by three into three point one four into sixteen, ये कितना हो जाएगा, ये हो जाएगा four hundred plus sixty four plus one sixty, ठीक है। इसको आप जोड़ लेना, तो मैं यहाँ जोड़ दे रहा हूँ इसको, कितना आएगा ये फोर टू एंड सिक्स, तो सिक्स ट्वेंटी फोर आ गया, ये हो गया अट्ठाईस, अ, सोलह, ये थ्री पॉइंट वन फोर, ठीक है, इंटू वन बाय थ्री, तीन से कैंसिल हो जाएगा, तीन दूनी छः और तीन अट्ठे चौबीस, ठीक। तो कितना आएगा three point one four into sixteen और इंटू टू जीरो एट। इस पूरे का आप मल्टीप्लाइड कर लेना तो कितना आ जाएगा हमारे पास, इस पूरे का अगर आप मल्टीप्लाइड करोगे तो एक स्टूडेंट ये आएगा one zero four four nine point nine two, ये काय में आएगा सेंटीमीटर क्यूब में, ठीक है, इतना हमारे पास आ जाएगा। अब हमें पता चल गया कि ये इसका वॉल्यूम है, ठीक, लेकिन हमें क्या निकालना है, रुपए में वैल्यू निकालना है, ठीक है, और वो पर लीटर के हिसाब से दिया हुआ है, ठीक। तो आप इसके लिए एक नोट याद रखें कि एक सेंटीमीटर क्यूब बराबर क्या होता है, क्योंकि ये सेंटीमीटर क्यूब में दिया है तो सेंटीमीटर को लीटर में कन्वर्ट करेंगे तब ये क्या होगा, रुपए में कन्वर्ट होगा। अभी सेंटीमीटर में है तो हमको क्या करना पड़ेगा, इसको लीटर में चेंज करना पड़ेगा। तो सेंटीमीटर और लीटर का क्या रिलेशनशिप होता है, एक सेंटीमीटर क्यूब बराबर होता है वन अपॉन एक हजार लीटर, ये होता है, ठीक। ये नोट आप हमेशा याद रखना कि एक सेंटीमीटर क्यूब बराबर क्या होता है, वन अपॉन थाउजेंड लीटर। तो हमें किसकी वैल्यू चाहिए, इत, इतने की वैल्यू चाहिए ना, तो बोथ साइड इसी नंबर का मल्टीप्लाइड कर दो, one zero four four nine point nine two centimetre cube, यहाँ भी मल्टीप्लाइड कर दिए और यहाँ भी करोगे तो one zero four four nine point nine two upon में क्या जाएगा एक हज़ार, ठीक है, यह जाएगा लीटर में।
अब इतने की वैल्यू लीटर में क्या आएगी, देखो तीन जीरो है तो दशमलव तीन डिजिट और शिफ्ट हो जाएगा, तो कितना हो जाएगा ten point four four nine nine two, ये जाएगा लीटर में। ठीक, अब इसको हम अप्रोक्सीमेट लिख सकते हैं, टेन पॉइंट फोर फोर नाइन है तो नाइन से एक यहाँ बढ़ा के लिख दो तो क्या हो जाएगा ये टेन पॉइंट फोर फाइव लीटर कर दो इसको। ठीक, अब ये हमारा क्या आ गया volume in terms of litre. ठीक है, इसका वॉल्यूम कितना है, इसके अंदर कितना स्पेस है, कितना स्पेस है स्टूडेंट, देखो दस दशमलव पैंतालीस लीटर इतना स्पेस है इसके अंदर, जो कि इसका क्या है वॉल्यूम है। ठीक है, अब हमें रुपए में वैल्यू बताना था कि कितने रुपए का मिल्क इसके अंदर आ जाएगा, तो देखिए यहाँ पर क्या दिया हुआ है, बीस रुपए बराबर क्या दिया है एक लीटर। ठीक है, या इसको ऐसा लिख लो कि एक लीटर की वैल्यू क्या दी हुई है ट्वेंटी रुपीज, है ना। हमारे पास कितने लीटर मिल्क आएगा ten point four five, so ten point four five का बोथ साइड मल्टीप्लाइड, तो ten point four five litre is equal to क्या हो जाएगा ट्वेंटी इंटू टेन पॉइंट फोर फाइव। ठीक है, तो ये रुपए में कन्वर्ट हो जाएगा, इसको मल्टीप्लाइड कर लेना आप, ये आएगा दो सौ नौ। ठीक, कितना जाएगा दो सौ नौ रुपये, टू हंड्रेड नाइन रुपीज़, इतने रुपए का इसके अंदर क्या आएगा मिल्क आएगा। क्लियर है आगे समझ में? मतलब पहला सवाल हमने सॉल्व कर लिया कि इसके अंदर अगर मिल्क डालें तो कितने रुपए का मिल्क बनेगा, बीस रुपए लीटर के हिसाब से दो सौ नौ रुपए का। क्लियर। अब इसका सेकंड पार्ट देखते हैं जो कि दूसरा सवाल हमसे पूछ रहा है। ठीक, तो अब अपन अगली स्लाइड में देखते हैं उसको क्या होगा वो। देखिए अब हम सेकंड क्वेश्चन सॉल्व करेंगे इसका पार्ट टू। क्या बोल रहा है, find the cost of metal sheet used to make the container if it cost rupees eight per hundred centimetre square. अब इसमें हमें क्या बताना है कि कितनी मेटल शीट इस कंटेनर को बनाने में लगेगी। ठीक है, अगर हमें क्या दिया हो एट रुपीज पर हंड्रेड सेंटीमीटर स्क्वायर दिया हो, इस वैल्यू की हेल्प से हमें क्या बताना है इसमें कितनी मेटल शीट लगेगी। ठीक है, तो आपको ये कैसे समझ में आएगा कि क्या निकालना है, इन तीन फॉर्मूले या चार फॉर्मूले में से हमें क्या निकालना है ये कैसे पता करोगे? या तो आप इसकी यूनिट देख लो, सेंटीमीटर स्क्वायर में दी है, है ना, इसका मतलब क्या निकालना पड़ेगा, जहां पर यूनिट सेंटीमीटर स्क्वायर में आ रही हो तो एरिया जो होता है उसी में यूनिट क्या होती है, सेंटीमीटर स्क्वायर में आती है। ठीक है, मतलब वॉल्यूम तो नहीं निकालना हमें, इन्हीं दो में से निकालना है।
अब ये निकालना है सी एस ए या टी एस ए, तो इससे इसको आप लैंग्वेज से समझो। जब भी, जब भी कभी किसी भी कंटेनर को या किसी भी चीज़ को हमें बनाना हो, ठीक है, metal sheet use to make, बनाने के लिए अगर कोई चीज़ यूज हो रही है तो हमें क्या करना पड़ता है, उसका पूरा टोटल सरफेस एरिया निकालना पड़ता है। क्या निकालना पड़ता है? टोटल सरफेस एरिया, मतलब पूरी वैल्यू निकालनी पड़ेगी कि इसके अंदर कितना एरिया आएगा, ठीक है। तो हमेशा याद रखें, जब भी आपको क्या दिया हो, किसी चीज़ को बनाने का दिया हो, तो हमेशा आप क्या यूज़ करेंगे, टोटल सरफेस एरिया। पर उसको भी आप थोड़ा कंडीशन देख के अप्लाई करेंगे। कैसे? देखो सबसे पहली बात तो ये तो नीचे से तो क्लोज है, ये ये जो कंटेनर है फ्रस्टम ऑफ अ कोन, ये नीचे से क्लोज है, लेकिन ऊपर से क्या हुआ है, खुला हुआ है। अभी तो इसके अंदर आप मिल्क डाल पाए थे ना, तो ऊपर से क्या है, कंटेनर खुला हुआ है, लेकिन नीचे से क्या है, क्लोज है। मतलब ऊपर वाला जो है ये सरफेस नहीं लेंगे हम। तो अगर टोटल सरफेस एरिया आपको फाइंड करना है तो क्या लेना पड़ेगा, कर्व सरफेस एरिया। देखो अलग से लिख दे रहा हूँ, T S A, total surface area find करना है, क्योंकि इसको हमको क्या करना है, इस कंटेनर को बनाने के लिए मेटल यूज चाहिए ना, तो उसके लिए टोटल सरफेस एरिया निकालेंगे। पर क्या यूज होगा, कर्व सरफेस एरिया तो आएगा, क्योंकि देखो दिख रहा है कर्व सरफेस एरिया, ये रोटेशन वाला कर्व। फिर क्या आएगा, नीचे वाली ज्योमेट्री का एरिया, तो नीचे वाली ज्योमेट्री क्या है, पाई आर टू स्क्वायर, ठीक है, प्लस क्या आना चाहिए, ऊपर वाली का, ऊपर वाली ज्योमेट्री का एरिया, लेकिन ऊपर वाली ज्योमेट्री क्या है, खुली हुई है, तो उसका एरिया फिर हम नहीं लेंगे, ठीक है, क्योंकि ऊपर तो मेटल शीट लगेगी नहीं ना, वो खुला रहेगा तो वहां मेटल थोड़े लगाओगे आप, तो ऊपर का एरिया हम फिर काउंट नहीं करेंगे, सिर्फ इतना एरिया काउंट करेंगे। तो हमें क्या निकालना है, टोटल सरफेस एरिया निकालना है, लेकिन कैसा, C S A plus pi R two square, ठीक। अब टी एस ए भी हम पूरा लिख लेते हैं इसको। सी एस ए मतलब कर्व सरफेस एरिया क्या है, pi L R one plus R two plus यहाँ क्या जाएगा, पाई आर टू का स्क्वायर, मतलब हमें ये वैल्यू चाहिए, ठीक है। अब इतनी वैल्यू तो चाहिए, लेकिन ये सारी वैल्यू पहले हम लिख लेते हैं। सो आर वन कितना दिया था हमको, देखो आर वन कितना दिया था, ट्वेंटी सेंटीमीटर, ठीक है। Are to कितना गिवन था हमको, ये था एट सेंटीमीटर। हाइट कितनी दी गई थी, ये दी गई थी कितनी, सिक्सटीन सेंटीमीटर। ये क्या होती है, एल होती है स्लैंट हाइट, ठीक है। अब फॉर्मूले में देखो आर वन और are to तो गिवन है, लेकिन एल नहीं दिया हमको, एल फाइंड करना पड़ेगा। तो एल निकालने के लिए आप ये फॉर्मूला यूज करो, यहाँ जो ये लिखा हुआ है, ठीक है। ये एल स्क्वायर नहीं है, ये एल की वैल्यू है। तो एल बराबर क्या आता है, अंडर रूट के अंदर एच स्क्वायर, मतलब एच मतलब सिक्सटीन का square plus R one minus R two मतलब ट्वेंटी माइनस एट का स्क्वायर, ठीक है। ये कितना हो जाएगा, ये हो जाएगा कितना, टू फिफ्टी सिक्स प्लस ये बारह आ जाएगा, बारह का स्क्वायर एक सौ चवालीस, ये होता है अंडर रूट फोर हंड्रेड, मतलब कितना जाएगा रूट से बाहर, ट्वेंटी सेंटीमीटर।
ठीक है, तो हमें एल की वैल्यू मिल गई कितनी, ट्वेंटी, तो यहाँ रख देंगे। पाई की वैल्यू थ्री पॉइंट वन फोर, लेकिन पाई को आप कॉमन ले लो पहले, पाई हमने कॉमन ले लिया। एल की वैल्यू कितनी आ गई, twenty, R one plus R two कितना है, ट्वेंटी प्लस एट, ठीक है, प्लस पाई बाहर हो गया, आर टू स्क्वायर मतलब एट का स्क्वायर, पाई की वैल्यू रख देंगे थ्री पॉइंट वन फोर इंटू ये कितना होगा, ये कितना हो जाएगा बीस इंटू अट्ठाईस प्लस सिक्सटी फोर, ठीक है, थ्री पॉइंट वन फोर इंटू ये कितना हो जाएगा छप्पन प्लस चौंसठ, सो थ्री पॉइंट वन फोर इंटू कितना जाएगा सिक्स टू फोर। ये आ गया T S A, total surface area इस ज्योमेट्री का। अब आप इसको मल्टीप्लाई कर लेना तो इसका आंसर कितना आएगा, तो ये आएगा स्टूडेंट one nine five nine point three six और यूनिट का में आएगी सेंटीमीटर स्क्वायर में, ठीक है। ये आ गया टोटल सरफेस एरिया, मतलब इतना एरिया हमको बनाना पड़ेगा मेटल शीट की हेल्प से, ठीक है, इतना मतलब मेटल शीट इसमें लगेगा बनाने में, ठीक। पर यहाँ पर हमें क्या है, हमें रुपीस में बताना है। तब इसको रुपीस में कैसे कन्वर्ट करेंगे, देखो इसी स्टेटमेंट का यूज करो। क्या दिया गया है, हंड्रेड सेंटीमीटर स्क्वायर की वैल्यू कितनी दी हुई है, एट रुपीस, ठीक है। तो एक सेंटीमीटर स्क्वायर की वैल्यू क्या हो जाएगी, हंड्रेड को डिवाइड में ले आओ, एट अपॉन हंड्रेड, ये रुपीस में आ गया। हमें कितना चाहिए, इतने सेंटीमीटर स्क्वायर चाहिए वैल्यू, है ना, इतना ही बनाना है। So one nine five nine point three six is equal to, both side इसका मल्टीप्लाइड कर दिया हमने, तो एट अपॉन हंड्रेड ये सेंटीमीटर स्क्वायर कर लेना, इंटू, यहाँ इंटू हुआ तो यहाँ भी होगा one nine five nine point three six, ये वैल्यू काय में आएगी रुपीज़ में, ठीक है। तो इसको रुपीज़ में कन्वर्ट करेंगे, इसको सॉल्व कर लेना आप, क्या आएगा, ये आएगा स्टूडेंट पंद्रह छः सौ चौहत्तर दशमलव अट्ठासी अपॉन हंड्रेड। अब हंड्रेड का आप क्या करोगे, ये दो डेसिमल और शिफ्ट हो जाएंगे, तो यहाँ क्या जाएगा one fifty six point seven four eight eight, ठीक है। अब चौहत्तर है तो एक बढ़ाकर लिख दो इसको, तो ये कितनी आ जाएगी वैल्यू one fifty six point seven five, ये काय में आएगा रुपीज़ में, ठीक है, काय में जाएगा ये रुपए में। मतलब इसको बनाने के लिए मेटल शीट कितने रुपए की लग जाएगी, one fifty six point seven five rupees, इतने रुपए की हमको क्या लगाना पड़ेगा, इसमें मेटल शीट लगाना पड़ेगा, ठीक है। आ गया समझ में। तो ये क्वेश्चन नंबर फोर के अंदर दो पार्ट थे जो कि दोनों मैंने आपको सॉल्व करा दिए, ठीक है। पर फिर भी अगर आपको कहीं पर डाउट रह गया है तो आप कमेंट करके मुझे बता सकते हैं। So thanks for watching, for more update please like share and subscribe.